प्यारे दोस्तों कैसे है आप सब बढ़िया है ना दोस्तों आपको सब्जियों में कौन सी सब्जी ज्यादा पसंद है क्या कोई नहीं अरे ऐसा मत कहो सब्जिया तो खानी ही चाहिए भै मुझे तो टमाटर बहुत पसंद है गोल गोल टमाटर लाल लाल टमाटर क्यों मुझे पानी आया ना तो चलो ये गाना देखते है टमाटर खाने से हमें क्या क्या लाब होते है गोल गोल ये लाल टमाटर होते जिससे गाल टमाटर गोल गोल ये लाल टमाटर होते जिससे गाल टमाटर खून बढ़ाता लाल टमाटर स्वस्थ बनाता लाल टमाटर स्वस्त बनाता लाल टमाटर हम खाएंगे लाल टमाटर बन जाएंगे लाल टमाटर हम खाएंगे लाल टमाटर लाल टमाटर गोल गोल ये लाल टमाटर हो तेज से गाल टमाटर गोल गोल ये लाल टमाटर हो तेज से गाल टमाटर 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 लाल टमाटर खून बढ़ाता लाल टमाटर टमाटर, टमाटर, टमाटर लाल टमाटर स्वस्त बनाता लाल टमातर स्वस्त बनाता लाल टमातर मस्त बनाता लाल टमातर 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 लाल टमातर हम खाएँगे लाला टमातर, बंजाएँगे लाला टमातर, टमातर, घ्मातर, लाला टमातर नमस्ते प्यारे दोस्तों, कैसे है आप? दोस्तों, जब भी आप खाना खाते हो, तो तब हमेशा अती ठंडा या अती गरम नहीं खाना चाहिए. नहीं तो लेने के देने पड़ सकते हैं. नहीं समझें, ये देखो हमारे बंदर मामा का क्या हाल हुआ. बंदर मामा पहन पजारा दावत खाने आए. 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 रस्कले परजी ललचाया. मुँ में रखा गपसे, मुँ में रखा गपसे. नरम नरम था, गरम गरम था, जीब जल गई लबते. अरे नरम नरम था, गरम गरम था, जीब जल गई लबते. बंदर मामा रोते रोते वापस घर को आए. फेके टोपी फेका जूता रोए और पचता ए. हएदे बंदर मामा रोते रोते वापस घर को आए. बंदर मामा पहन पजारा दावत खाने हाए बंदर मामा पहन पजारा दावत खाने हाए दीला कुर्का टोपी जूता पहन बहुत इतरा है बंदर मामा पहन पजारा दावत खाने हाए बंदर मामा पहन पजारा दावत खाने हाए रस्कले परजी ललचाया मुँ में रखा गपसे नरम नरम था गरम गरम था जीव जल गई लपसे अरे नरम नरम था गरम गरम था जीव जल गई लपसे बंदर मामा रोते रोते वापस घर को आए फेकी टोपी फेका जूता रोए और पचता आए फेकी टोपी फेका जूता रोए और पचता आए नमस्ते प्यारे दोस्तों कैसे है आप ? दोस्तों लड़ाई जगडा करना बहुत ही पूरी बात है चाहे आप सही हो या गलत हमेशा प्यार से ही रहना चाहिए और दोस्तों कुछ खाने के लिए तो बिलकुल नहीं लड़ना चाहिए हमेशा मिल बात कर खाना चाहिए आपस में मिलकर रहना ही तो हमारे जीवन का लक्ष है सही है ना ? चुन्नू मुन्नू थे दो भाई रस गुल्ले पर हुई लड़ाई चुन्नू बोला मैं खाऊंगा चुगडा सुनकर मम्मी आई दोनों को एक चपत लगाई पिर दोनों को प्यार से समझाया कभी न लड़ना कभी न जगड़ना आपस में तुम मिलकर रहना कभी न लड़ना कभी न जगड़ना आपस में तुम मिलकर रहना कभी न बोला मैं जगड़ना आपस मेंग तुम मिलकर रहना कभी न जगड़ना कभी न जगड़ना आपस में तुम मिलकर रहना दो भाई, दस गुल्ले पर हुई लड़ाई, चुन्नू बोला मैं खाऊंगा, चुगडा सुनकर मम्मी आई, दोनों को एक चपत लगाई पिर दोनों को प्यार से समझाया, कभी न लड़ना, कभी न जगड़ना, आपस में तुम मिलकर रहना चुन्नू बोला सुरी मुन्नू, मुन्नू बोला सुरी चुन्नू, दोनों में फिर समझोता हुआ कभी न लड़ना, कभी न जगड़ना, आपस में तुम मिलकर रहना नमस्ते प्यारे दोस्तों, केसे हैं आप? दोस्तों, आपको बुखार आए, तो आपकी मम्मी क्या करती है? डॉक्टर जी के पास ले जाती है, सही ना? लेकिन आपको तो जरूर सुई और दवा से डर लगता होगा लेकिन भाई दवाईया तो लेनी ही पड़ेगी, तभी तो आप जल्च से अच्छे होंगे ऐसे ही हमारे चुहे मामा को एक दिन बुखार आ गया और फिर उसने क्या किया? ये जानने के लिए देखते हैं हमारा अगला गाना आज बंगलबार है चुहे को बुखार है चुहा गया डक्टर के पास डक्टर में लगाई सुई चुहा बोला उई, उई, चुहा बोला उई, चुहा बोला उई आज बंगलबार है चुहे को बुखार है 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 चुहा घए डॉक्टर के बास डॉक्टर ने लगाई सुही चुहा बोला उई उई चुहा बोला उई चुहा बोला उई आज बंगलबार है चुहे को बुखार है नमस्ते प्यारे दोस्तों कैसे है आप दोस्तों आपको बुखार आए तो आपकी मम्मी क्या करती है डॉक्टर जी के पास ले जाती है सही ना लेकिन आपको तो जरूर सुई और दवा से डर लगता होगा लेकिन भाई दवाईया तो लेनी ही पड़ेगी तभी तो आप जल्च से अच्चे होंगे एसे ही हमारे चुहे मामा को एक दिन बुखार आ गया और फिर उसने क्या किया ये जानने के लिए देखते है हमारा अगला गाना आज बंगलबार है चुहे को बुखार है चुहा गया डक्टर के पास डक्टर ने लगाई सुई चुहा बोला वी वी चुहा बोला वी चुहा बोला वी आज बंगलबार है चुहे को बुखार है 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 चुहा गया डक्टर के पास डक्टर ने लगाई सुई चुहा बोला वी चुहा बोला वी आज बंगलबार है चुहे को बुखार है आज बंगलबार है चुहे को बुखार है नमस्ते प्यारे दोस्तों कैसे है आप दोस्तों क्या आप जानते हैं कि हमारे जीवन में सबजियों का कितना महत्व है सबजियों से ही हमारा शरीर चुस्त और फूर्तिला रहता है शरीर का विकास होता है आप सबजिया खाते हैं ना? अगर नहीं खाते हो तो आज से ही शुरू कर दो और क्या आपने कभी सोचा है कि अगर एक ही टोकरी में आलू और बेंगन साथ हो तो क्या होगा? नहीं ना? तो फिर ये देखो आलू का चालू बेटा कहां गए थे? बेंगन की टोकरी में सो रहे थे बेंगन ने लात मारी रो रहे थे ममी ने प्यार किया हस रहे थे पापा ने चकलेट दिया नाच रहे थे भाईया ने एक मिया खा रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे बेंगन लात मारी रो रहे थे ममी ने प्यार किया हस रहे थे पापा ने चकलेट दिया नाच रहे थे भाईया ने एक मिया खा रहे थे अरे पापा ने चकलेट दिया नाच रहे थे भाईया ने एक मिया खा रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे आलू का चालू बेटा कहां गए थे बेंगन की टोकरी में सो रहे थे सारी रात चमकताचान हसती हुई दमकताचान थेतारों का नेताचान बस शीतलता देताचान कभी बहुत चोटा हो जाता कभी तनिक भी नजर नाता करता है यह ड्रामाचान सब बच्चों का मामाचान करता है यह ड्रामाचान सब बच्चों का मामाचान सारी रात चमकता चान हसती हुई दमकता चान थेतारों का नेता चान बस शीतलता देता चान कभी बहुत चोटा हो जाता कभी दनिक भी नजर नाता करता है यह ड्रामा चान सब बच्चों का मामा चान करता है यह ड्रामाचान सब बैच्चों का मामाचान हाथ की मेरा साथी आया सुंद हिलाता हाथी आया जूम जूम कर हाथी आया पान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया हाथी मेरा साथी आया सुंद हिलाता हाथी आया जूम जूम कर हाथी आया पान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया हाथी मेरा साथी आया चिंट हिलाता हाथी आया जूम जूम कर हाथी आया पान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया हाथी मेरा साथी आया सुन्द हिलाता हाथी आया जूम जूम कर हाथी आया कान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया गूल गूल वे लाल तमाटर ओते जेखे गाल तमाटर स्पून बढाता लाल तमाटर पूती लाता लाल तमाटर मस्क बढाता लाल तमाटर मस्क बनाता लाल तमाटर हम का एंगे लाल तमाटर बंजाएंगे लाल तमाटर बंजाएंगे लाल तमाटर कर दो कर दो चमकता चान हसते हुई दमकता चान थेतारों का नेता चान बस शीतलता देता चान कभी बहुत चोटा हो जाता कभी तनिक भी नजर नाता करता है यह ड्रामा चान सब बच्चों का मामा चान करता है यह ड्रामा चान सब बच्चों का मामा चान बिल्ली रानी पूल्च उठारों दोड़ी दोड़ी आती है मैं देती हूं दूद मलाई मां को बहुत सताती है बिल्ली रानी आंख मोंद कट मेरे संसो जाती है मेरे संसो जाती है एक कव्वा प्यासा था घड़े में थोड़ा पानी था कव्वी ने डाला कंकत पानी आया उपर कव्वी ने पिया पानी सुनलो मेरी वानी अकल से जो लेता है काम रह जाता है वुसका नाम कव्वा प्यासा था घड़े में थोड़ा पानी था कव्वी ने डाला कंकत पानी आया उपर कव्वी ने पिया पानी सुनलो मेरी वानी अकल से जो लेता है काम रह जाता है वुसका नाम अकल से जो लेता है काम रह जाता है वुसका नाम रह जाता है वुसका नाम नत्कचुवा दोपी वाला रुम्जुम करता तप तप करता ताली बजाता उक्षोर मचाता खूदता पान्डता विल में जाता नत्कचुवा दोपी वाला रुम्जुम करता तप तप करता ताली बजाता उक्षोर मचाता खूदता पान्डता विल में जाता ओ पान्डर मौमा कहन पजामा कुटता दाले निकल पड़े दिखा नहीं केलें केशिलका पैल परातों पिसल पड़े पिसल पड़े पिसल पड़े दूर दूर तक बात कराता जब तक चाहो यह बति आता घर में जप्पी आता फोन घंटी मधुर बजाता फोन घंटी मधुर बजाता फोन खूब खिलोना टेलिफोन बहत सलोना टेलिफोन दूर दूर तक बात कराता जब तक चाहो यह बति आता घर में जप्पी आता फोन घंटी मधुर बजाता फोन खिलोना टेलिफोना टेलिफोन पिसल पड़े मेरा खोडा मेरा खोडा तू पानी तेजी से दोडा हरी खास से इसको प्यारा घुम चुपा सारा संसाथ यू तो यहनट कट है खोडा लेकिन इसे न भाता खोडा मेरा खोडा मेरा खोडा तू पानी तेजी से दोडा हरी खास से इसको प्यारा घुम चुपा सारा संसाथ यू तो यहनट कट है खोडा लेकिन इसे न भाता खोडा यू तो यहनट कट है खोडा लेकिन इसे न भाता खोडा हाथी मेरा साथी आया सुंद हिलाता हाथी आया जूम जूम गर हाथी आया कान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया हाथी मेरा साथी आया सुंद हिलाता हाथी आया जूम जूम गर हाथी आया कान हिलाता हाथी आया चिंटो मिटो बिल्लो राजा देखो देखो हाथी आया मचली है जिल की रानी जीवन है उसका पानी मचली है जिल की रानी जीवन है उसका पानी तैर तैर कर जाती है बिन पानी मर जाती है तेर तेर तर जाती है बिन पानी मर जाती है रंग बिरंगी मचली देखो मटक मटक वह जाती देखो शीशे के अंदर है पानी मचली है जल की रानी शीशे के अंदर है पानी मचली है जल की रानी क्यूं दोस्तो पसंद आया ना? एसे ही प्यारे प्यारे ला जवाब वीडियोज देखने के लिए प्लीज आपके मम्मी पापा से सब्सक्राइब करने के लिए कहिए ना? हम और भी मज़ेदार वीडियोज आपके लिए ला रहे हैं तब तक के लिए शुक्रिया फिर मिलेंगे!